नमस्कार आप देख रहे हैं मोक्ष चैनल जहां पर मैं प्रिया पांडे एक बार फिर से आप लोगों के लिए कुछ खास और कुछ रोचक जानकारी लेकर इस वीडियो में हासिर हो चुकी हूँ दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं कि सावन का पावन महीना चल रहा है और ऐसी में अब यानि कि आज के दिन शावन का शिवरातरी का महापर्व है साल में वैसे तो कई सारे शिवरात्री आती हैं लेकिन जो सबसे जादा महत्वपूर्ण होते हैं वो होता है महा शिवरात्री और सावन की शिवरात्री ऐसे में आज का जो दिन है ये बहुती शुब है और आज 26 जुलाई 2022 दिन मंगलवार को श्रिवरात्री का महा पर्व मनाया जा रहा है तो इसी से जुड़ी कुछ जानकारी लेकर मैं इस वीडियो में हाज़र हो गई हूँ चलिए वीडियो शुरू करते हैं आज सावन शुबरात्री का पर्व है सावन मा में भगवान शिव के जलाबिशेग का विशेश महत्व होता है जिसमें से सावन सोमवार और सावन शुबरात्री पर भगवान भूलेनात के जलाबिशेग करने का विशेश महत्व है इस साल सावन मा की शिवरात्री 26 जुलाई 2022 दिन मंगलवार को यानि की आज मनाई जाएगी वह हिंदू पंचांग में अगर देखा जाए तो साल में 12 शिवरात्री होती है लेकिन इन में से दो ही शिवरात्री का खास महत्वत माना जाता है और उन्हें महत्वत दिया भी जाता है इन में से सबसे प्रमुख है फागुन मास्ट की शिवरात्री जिसे माहा शिवरात्री भी कहा जाता है वहीं इसके अलावा दूसरी जो सबसे जादा महत्वत पूर्ण मानी जाती है वो है शिवरात्री सावन की शिवरात्री इस दिन विधी विधान से शिवजी की पूजा की जाती है और साती सनातन धर में श्रावन मास की महिमा का वंडन भी किया गया है मानेता है कि इस दिन व्रत रखने और पूजा अर्चना करने वाले भक्तों पर महादेव जल्द ही प्रसंद हो जाते है और उन्हें उनकी विशेश क्रिपा प्राप्त होती है बता दे शिव जी की क्रिपा जिन लोगों पर होती है उनके जीवन में कभी भी सुख समर्द्धी की कमी नहीं होती है श्रावन मास में शिवरात्री की पूजा कब है और इसके महत्व क्या है इन सब के बारे में भी हम आपको बताएंगे दोस्तों शावन शिवरात्री यानि कि आग 26 जुलाई 2022 मंदलवार को है और यह जो है शुरू होगा सुबह के 6 बच के 46 मिनट पर और यह जो खात्मों होने का समय है इसका है 27 जुलाई 22 को 9 बच कर 11 मिनट पर दोस्तों सावन शिवरात्री के दिन देवों के देव महादेव की पूजा जला विशेक करने के लिए शुब मुरत 26 जुलाई की शाम 7 बचकर 24 मिनट से रात 9 बचकर 28 मिनट तक ही रहेगा सावन शिवरात्री के दिन सुर्योदय से पहले उठकर सनान आदी कर ले और फिर वरत का संकल्प ने इसके बाद घर में या किसी मंदिर में जाकर भगवान शिव की पूजा करें शिवलिंग का रुद्राबिशेक, जल, घी, दूद, शककर, शहद, दही इन सभी चीजों से करें शिवलिंग पर बेलपत्र, धतूरा और श्रीफल चड़ाए भगवान शिव की धूप, दीप, फल और फूल आधी से पूजा करें साथी शिव पूजा करते समय शिव पुरान, शिव स्थुती, शिव अस्टक, शिव चालेशा और शिव श्लोक का पाट ज़रूर करें शान के समय फलहार ग्रहन करे। मानिता है कि मासिक शिवरात्री का व्रत रखने और भगवान शिव की सच्चे मन से पूजा करने वाले भक्तों की सभी मनोकामधाय पूरी होती हैं इस दिन व्रत करने से मुश्किल कारे भी आसान हो जाते हैं और वर्ति की सारी समस्याय भी दूर होती है, साथी जो कण्याय मनोवांचित वर्पाना चाहती है, इस वरत को करने के बाद उन्हें उनकी इच्छा अनुसार वर्प मिलता है, वेवाह में आ रही रुकावटे भी दूर होती है, आशा करती हूँ कि आप सबी को हमारी आज की एक खास वीडियो पसंद आई होगी जिसमें आज की सावन की शिवरात्री की स्तारी जानकारी हम ने आपको दी है आचा करते हूं आपको सनज आई होगी पसंद आई होगी वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कमेंट शेयर करके जरूर बताईएगा